सुनो ना कि ये कुछ भी नहीं है।
हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। तो आज की इस वीडियो पर मैं आपको दिखाने वाला हूं कैसे आप vn app में new trending photo status video editing कर सकते हो। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना और चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, वीडियो हम बनाने वाले हैं vn app में। तो सबसे पहले आपको अपने vn app को ओपन कर लेना है। अगर आपके पास vn app नहीं है देन इसे आप गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हो। ये बिल्कुल फ्री वीडियो एडिटिंग ऐप है। उसके बाद आप इसे ओपन करना, कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। नाउ अब आपको यहाँ पे प्लस वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर क्लिक करना है। देन आपको यहाँ पे वीडियो एंड फोटो का सेक्शन दिखेगा। तो आप यहाँ पे फ़ोटोज़ वाले सेक्शन में आ जाना, क्योंकि हम फ़ोटो का यूज़ करके वीडियो बनाने वाले हैं। सो यहाँ से आपको फ़ोटो वाले सेक्शन में आ जाना है। फिर स्क्रॉल करके आपको अपना फ़ोटोज़ को सेलेक्ट कर लेना है जिन्हें आप यूज़ करके वीडियो बनाना चाहते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे इन फ़ोटोज़ को सेलेक्ट कर लेता हूँ, आप भी अपना फ़ोटोज़ को सेलेक्ट कर लेना। फिर नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना, तो आपका जो इमेजेज होगा वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है। एंड अगर आप मुझसे पूछोगे भाई इस टाइप का एस्थेटिक फ़ोटोज़ कहाँ पे मिलेंगे, तो इस टाइप के जो फ़ोटोज़ होते हैं ना वो आपको पिंटरेस्ट ऐप में बहुत ही ईजिली मिल जाते हैं। ठीक है, वहाँ पे सिर्फ आप सर्च करना एस्थेटिक कपल इमेज मिल जाएगा, फिर वहाँ से आप सेव कर सकते हो। ओके, तो फ़ोटोज़ ऐड हो चुका है। अब उसके बाद आपको ये जो ओरिजिनल दिख रहा है यहाँ पे क्लिक करके नाइन इस टू सिक्सटीन को सेलेक्ट कर लेना है। इसे जैसे ही आप सेलेक्ट कर लोगे तो आपका जो फ़ोटो का रेशियो होगा वो नाइन इस टू सिक्सटीन में कन्वर्ट हो जाएगा। देन आप अपने फ़ोटो को व्हाट्सएप स्टेटस में लगा सकते हो, क्योंकि व्हाट्सएप स्टेटस का भी जो रेशियो होता है वो नाइन इस टू सिक्सटीन ही होता है, इंस्टाग्राम रील में भी और यूट्यूब शॉर्ट्स में भी। ठीक है, तो इसलिए आपको सबसे पहले रेशियो को चेंज कर देना है। देन अपने फ़ोटोज़ के ऊपर क्लिक करके इन्हें अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। ठीक है, जैसा सही लगे उस तरीके से एडजस्ट कर लेना। लाइक थोड़ा बहुत हम यहाँ पे एडजस्टमेंट कर लेते हैं। वैसे तो सारा इमेजेस हमारा सही लग रहा है। सो अगर आपको एडजस्ट करने की ज़रूरत पड़े तो आप फोटोज़ के ऊपर क्लिक करके जूम वगैरह करके थोड़ा एडजस्ट कर लेना। ठीक है, एडजस्ट हो जाने के बाद अब आपको यहाँ पे एक template वीडियो ऐड करना है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से सबसे पहले उस template को सेव कर लेना। ठीक है, सेव कर लेने के बाद अब आपको यहाँ पे ऐड करना है। तो ऐड कैसे किया जाता है चलिए हम देख लेते हैं। सो वीडियो ऐड करने के लिए आपको यहाँ पे एक पीआईपी का ऑप्शन दिख रहा होगा, इसके ऊपर आप क्लिक करना। देन यहाँ पे वीडियो एंड फोटो का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको template वीडियो को सेलेक्ट करना है, तो वीडियो वाले सेक्शन में आप आ जाना। फिर यहाँ से थोड़ा बहुत स्क्रॉल करके उस template वीडियो को आपको सेलेक्ट कर लेना है। मैं इस template वीडियो की बात कर रहा हूँ। ठीक है, इसका लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, साथ ही में और भी काफ़ी सारे template वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, तो आप वहाँ से गेन कर सकते हो, मतलब कि सेव कर सकते हो। ठीक है, सो फिलहाल हम इसे सेलेक्ट कर लेते हैं। तो जो भी आपको template वीडियो सही लगे ना उसको आप सेलेक्ट करना। मैंने यहाँ पे ये वाला सेलेक्ट किया क्योंकि मुझे ये वाला सही लग रहा है, ठीक है। उसके बाद इसका जो साइज है इसे इंक्रीज़ कर लेना है कुछ इस तरीके से और यहाँ पे अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। फिर आपको इसमें एक ब्लैक पार्ट दिख रहा हो, जैसे कि आप देख सकते हो, तो इस ब्लैक को आपको हटाना होगा। तो ब्लैक हटाने के लिए आपको यहाँ पे स्क्रॉल करना है एंड एक ब्लेंडिंग का ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर क्लिक करके आप यहाँ से ये जो स्क्रीन है इसे सेलेक्ट कर लेना, तो ब्लैक कलर हट जाएगा। फिर आपको डन कर देना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो template है वो अप्लाई हो गया है, मतलब कि हमारे फोटोज़ के ऊपर इफेक्ट अप्लाई हो गया है। अब आपको क्या करना है ना, ये template के अकॉर्डिंग अपने फ़ोटोज़ को थोड़ा बहुत आपको एडजस्ट करना है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, आपको लगा होगा कि यार ये तो थोड़ा गड़बड़ हो गई है। जी हाँ, इसमें थोड़ी सी गड़बड़ हो गई है। ये जो फ़ोटो है उसका ड्यूरेशन थोड़ा सा ज़्यादा है, तो इन सभी फ़ोटोज़ का ड्यूरेशन ना आपको template के अकॉर्डिंग एडजस्ट करना, मतलब कि ये जो template है इसमें एक इफेक्ट है, उसके बाद फिर दूसरा इफेक्ट है, तीसरा इफेक्ट है, है ना। तो इसी तरीके से आपको अपना जो फर्स्ट फ़ोटो होगा उसको फर्स्ट इफेक्ट तक ही रखना है, जो कि हमारा है। सेकेंड वाला भी ऑलमोस्ट ठीक है, थर्ड वाला भी लगभग ठीक है, लेकिन इसका ड्यूरेशन थोड़ा सा कम है, तो इसके ऊपर क्लिक करके ड्यूरेशन को इंक्रीज़ कर देंगे, ठीक है। आप कैसे समझो कि ड्यूरेशन कम है या फिर ज़्यादा है, तो बहुत आसान है समझना। जब तक आ, दूसरा इफेक्ट ना आ जाए, जैसे कि यहाँ पे ये वाइट आया, उसके बाद दूसरा इफेक्ट आएगा, तो जब तक दूसरा इफेक्ट ना आ जाए तब तक आपको पिछला वाला फ़ोटो को रखना है, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप यहाँ पे एडजस्ट कर लेना, मतलब एक इफेक्ट एक फ़ोटो होना चाहिए। ओके, सो यहाँ तक तो हमारा बिल्कुल सही है। और यहाँ पे देख सकते हो इसमें एक ही फ़ोटो में दूसरा इफेक्ट भी आ रहा है, तो हमें क्या करना होगा कि इसका ड्यूरेशन छोटा कर देना है, देन एक, एक इफेक्ट एक ही फ़ोटो में आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे थोड़ा सा एडजस्टमेंट कर लेना है। नाउ अब आपको यहाँ पे एक lyrics वीडियो ऐड कर देना है ताकि आपकी जो वीडियो है वो काफ़ी अट्रैक्टिव बन सके। ओके, सो अपनी वीडियो को और अट्रैक्टिव बनाने के लिए lyrics से ऐड करना है एंड lyrics से ऐड करने के लिए सेम तरीका होगा, आपको फिर से यहीं पे क्लिक करना है, फिर वीडियो एंड फोटो के ऊपर क्लिक करना है, देन यहाँ पे फोटो एंड वीडियो का ऑप्शन मिलेगा, वीडियो वाले में आप आ जाना, देन यहाँ से lyrics वीडियो को सेलेक्ट कर लेना। यूट्यूब पे आपको काफ़ी सारे lyrics वीडियो मिल जाएंगे, मतलब कि जिस भी सॉन्ग का आप lyrics वीडियो खोजोगे उस सॉन्ग का lyrics वीडियो आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा, तो वहाँ से आप सेव कर सकते हो, या फिर मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में काफ़ी सारे lyrics वीडियो का लिंक दे दिया है, तो वहाँ से आप सेव कर लेना एंड उनमें से जो आपको पसंद आएगा उसे आप सेलेक्ट कर लेना। लाइक मैं ये वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये वाला lyrics वीडियो हमारे यहाँ ऐड हो गया। अब इसे पूरा स्टार्टिंग से रख लेना है। इसमें भी आपको ब्लैक स्क्रीन दिख रहा होगा, मतलब कि ब्लैक पार्ट आप देख पा रहे हो। तो इसे ब्लैक कलर को हटाने के लिए सेम तरीका है, आपको पता चल ही गया है। ब्लेंडिंग के ऊपर आके यहाँ से स्क्रीन को सेलेक्ट करना है, फिर डन कर लेना है। देन जहाँ आप एडजस्ट करना चाहो वहाँ रख लेना।
एंड आपका जो वीडियो होगा वो बन के रेडी हो जाएगा, जैसे कि आप देख सकते हो, ठीक है। एंड हाँ, एक चीज़ और आप कर लेना, ये जो template है ना इसमें एक म्यूज़िक है, उसे आप ज़रूर से हटा देना, ठीक है। हटाने के लिए सिंपली से आपको क्लिक कर लेना है इस template के ऊपर, फिर वॉल्यूम के ऊपर जाके इसे जीरो कर देना है तो हट जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से करके आप यहाँ पे वीडियो को बना सकते हो, काफ़ी आसान तरीका है। I hope आपको तरीका समझ आ चुका हो कैसे क्या करना है। सो, जैसे ही आपका वीडियो बन के रेडी हो जाए then आपको इसे अपने डिवाइस में सेव करना होगा। तो सेव करने के लिए ये वाला जो आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है यहाँ पे आप क्लिक करना, फिर ऑटो से मैनुअल में आ जाना and resolution thousand eighty, frame rate sixty, bit rate को फिफ्टी के आसपास रख के एक्सपोर्ट कर देना। तो अच्छे क्वालिटी में आपका जो वीडियो होगा वो एक्सपोर्ट हो जाएगा। सो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।